हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आप सभी का आज के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे हम लोग जो देख रहे हैं वो है organicchemistry, ओके। और आज यहाँ पे हम लोग जो CSIR NET chemical science और यहाँ पे जो GATE एक तरह से आप कह सकते हो उसका जो organicchemistry है उसका यहाँ पे जो सबसे पहला वाला जो टॉपिक है stereochemistry, वो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, ओके, पार्ट वन। और आज के टॉपिक में हम लोग बात करेंगे stereochemistry में, वो है आपका आइसोमर और स्टीरियो आइसोमर, और दूसरा टॉपिक है आपका Representation, ओके। ये सारे के सारे जो टॉपिक से बहुत ही इजी है, ओके। और आज हम लोग का जो सबसे पहला लेक्चर होने वाला है organicchemistry में, वो organicchemistry में हम लोग बेसिक चीजों के बारे में ही बात करेंगे। आइसोमर क्या होता है, स्टीरियो आइसोमर क्या होता है, उसमें किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, Representation क्या होता है, उसको किस तरीके से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, यही सारी जो चीजें हैं आज हम लोग जो सबसे पहला हमारा लेक्चर होने वाला है organicchemistry का, उसके अंदर हम लोग बात करेंगे, ओके। अभी यहाँ पे हम लोग जो सबसे पहला टॉपिक यहाँ पे हम लोग देखते हैं वो है हमारा आइसोमर, ओके। आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि एक्चुअली में आइसोमर क्या होता है, ओके। यहाँ पे आइसोमर और स्टीरियो आइसोमर है, लेकिन दोनों में हम लोग जो कंपैरिजन है वो आपको यहाँ पे बताएंगे कि आइसोमर क्या होता है और स्टीरियो आइसोमर क्या होता है, ओके। आइसोमर में आप अगर देखोगे तो आइसोमर में क्या होता है, यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, okay, isomer it represent same same molecular formula, okay, and different structural formula और डिफरेंट अरेंजमेंट आप कह सकते हो, और जैसे अलग-अलग, जैसे एक ही पोजीशन है लेकिन अलग-अलग स्पेस में है, चाहे अपवर्ड हो डाउनवर्ड हो, ओके, और डिफरेंट, ये सारी चीजें ना हम लोग बहुत डिटेल में बात करेंगे, चाहे आपका सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला हो, डिफरेंट स्ट्रक्चरल फार्मूला हो, या फिर डिफरेंट अरेंजमेंट इन स्पेस हो, ओके। ये तीनों चीजों को हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर समझो कि आइसोमर एक्चुअली में होता क्या है, ओके। सपोज मेरे पास यहाँ पे एक कंपाउंड है C two H six O, okay, ये मेरे पास कंपाउंड है। क्या मैं इस कंपाउंड को दो अलग-अलग तरीकों से लिख सकता हूं? क्या दो अलग-अलग तरीकों से मैं इसको क्या रिप्रेजेंट कर सकता हूं? तो बिल्कुल कर सकता हूं। जैसे मैं इसको एक रिप्रेजेंट करता हूं C H three, C H two O H okay मुझे बताओ यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है? सिक्स हाइड्रोजन है। यहाँ पे कितने हाइड्रोजन हो गए? Three plus two five plus one six. यहाँ पे कितने कार्बन है? टू कार्बन है। One plus one is equal to two carbon. यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है? वन। तो ये एक सही है। दूसरा आपके पास एक और हो सकता है। दूसरा आप किस तरीके से लिख सकते हो आप? सी एच थ्री, ओके, यहाँ पे आपका ओ, यहाँ पे आ जाएगा वापस आपका सी एच थ्री, ओके। यहाँ पे भी आपको छह छह हाइड्रोजन देखने के लिए मिल रहे हैं, दो आपके कार्बन है और एक आपका ऑक्सीजन, ओके। अगर आप दोनों को बहुत ध्यान से देखोगे, दोनों को ध्यान से देखने पे आपको पता चलेगा कि दोनों में जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, बहुत ज्यादा डिफरेंट है, ओके। यहाँ पे डिफरेंट स्ट्रक्चरल आपको देखने के लिए मिल रहा है। उसी तरीके से आप एक और जो एग्जांपल है उसको भी आप देख सकते हो। इसमें आपको हमने अरेंजमेंट आपको दिखाया, अभी यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे जो दूसरा चीज है वो, ओके। जैसे यहाँ पे मेरे पास C four, okay, H ten और ओ है, ओके। मैं इसको अलग-अलग तरीकों से किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूं इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। जैसे क्या है ये आ, आप देखना होगा सौ हॉर्स प्रोजेक्शन देखा होगा। सौ हॉर्स प्रोजेक्शन में हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ओके। ये आपका क्या है, ओ एच है जो आपका अपर साइड है, ये आपका क्या है, एच है जो आपका डैश डैश बॉन्ड जो बिलो द प्लेन होता है, ओके। और ये आपका क्या है जो एकदम सामने होता है, ओके। उसके बाद हम लोग इसी चीज को इस तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये आपका हाइड्रोजन, ये आपका हाइड्रोजन और ये आपका क्या है, सी एच थ्री, ओके। अगर हम लोग इसको कन्वर्ट कर दें, सपोज मैंने क्या किया, इसको कन्वर्ट कर दिया इस तरीके से, जो हमारा हाइड्रोजन था उसको मैंने क्या किया, अबव द प्लेन लाया, ओके। और जो हमारा ओ एच था उसको मैंने क्या किया है, बिलो द प्लेन, और जो सी एच टू था उसको मैंने एज इट इज रखा है। यहाँ पे आपका क्या है, C H three Q H as it is है। यहाँ पे आपके क्या है, दो हाइड्रोजन भी क्या है, एज इट इज है। अभी मुझे बताओ इसके अंदर आपका जो स्ट्रक्चर, जो फॉर्मूला है वो क्या चेंज हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा है, ओके। ये इसके अंदर अगर आप अरेंजमेंट देखते हो, जैसे मैं क्या करता हूँ यहाँ पे, ये आपका कार्बन नंबर वन ले लो आप, ओके। ये आपका क्या है, कार्बन नंबर टू। अगर आप कार्बन टू पे देखोगे, ओके, कार्बन नंबर टू पे देखोगे तो आपको जो यहाँ पे जो अरेंजमेंट है, ओके, अरेंजमेंट है वो आपको डिफरेंट दिखाई देगा, ओके। डिफरेंट इसलिए दिखाई देगा कि ओ एच पहले में किसके ऊपर था, यहाँ पे वेज बॉन्ड पे था, ओके। यहाँ पे सॉलिड बॉन्ड, एक तरह से हम लोग इसको सॉलिड बॉन्ड भी कहते हैं, ओके, सॉलिड बॉन्ड पे था।
और जो आपका हाइड्रोजन है वो किस पे था, डैश बॉन्ड पे था, ओके। और अगर आप दूसरे में देखोगे तो जो आपका H हो गया वो किस पे हो गया, सॉलिड पे हो गया, ओके। और जो आपका OH है वो किस पे हो गया, आपका डैश डैश बॉन्ड पे हो गया, ओके। दोनों में जो डिफरेंस आपको देखने के लिए मिल रहा है वो डिफरेंस आपको किसके अंदर देखने के लिए मिल रहा है, जो उसके स्पेस है, ओके। पहले वाले में अगर आप देखो तो पहले वाले में जो आपका OH था वो अबव द प्लेन था, ओके, यहाँ पे, और दूसरे वाले में क्या है, ये बिलो द प्लेन चले गया है, ओके। यानी अगर आप इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हो, पहले वाले में जो OH था वो कहाँ था, ऊपर था, ओके, और दूसरे वाले में जो OH है वो कहाँ आ गया, नीचे आ गया, ओके। यहाँ पे आपका ये OH था, यहाँ पे आपका H आ गया, और ये आपका क्या हो गया, बिलो द प्लेन क्या हो गया, ये आपका OH चले गया। तो इस तरीके से, इस तरीके के जो रिप्रेजेंटेशन होते हैं उस रिप्रेजेंटेशन को हम लोग बोलते हैं different arrangement in space, okay, different arrangement in space, इसको हम लोग इस तरीके से कहते हैं, ओके। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि डिफरेंट अरेंजमेंट इन स्पेस का मतलब क्या होता है और डिफरेंट स्ट्रक्चरल क्या होता है, ओके, फॉर्मूला किस तरीके से हम लोग कहते हैं, ओके। यहाँ पे हम लोग मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में कोई चेंजेस नहीं किया है। यहाँ पे आपको छह कार्बन देखने के लिए मिल रहे थे, और सॉरी छह हाइड्रोजन, दो कार्बन, एक ऑक्सीजन। यहाँ पे भी सेम आपको चार कार्बन, दस हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन आप दोनों में काउंट कर सकते हो, दोनों में आपको सेम देखने के लिए मिलेंगे, ओके। अभी यहाँ पे हम लोग जो आइसोमर है, आइसोमर को यहाँ पे हम लोग डिफाइन करते हैं, ओके। जो आपका आइसोमर है, आइसोमर के दो टाइप है, ओके। आपका जो टाइप वन है, ओके, ये टाइप वन है आपका, और ये आपका क्या है, टाइप टू है। तो दोनों में क्या डिफरेंस है वो हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग देखते हैं। ये आपका टाइप वन है और ये आपका क्या है, टाइप टू है। अगर आप यहाँ पे टाइप वन को देखोगे तो टाइप वन को देखने पे पता चलेगा कि इसके अंदर ये क्या होता है, जो स्ट्रक्चरल आइसोमर इसको हम लोग कहते हैं एक तरह से टाइप वन को, ओके। इस टाइप वन को हम लोग कहते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर, ओके, ये आपका टाइप वन है। और दूसरे को हम लोग कहते हैं स्टीरियो आइसोमर, ओके। ये दोनों चीजें हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ेंगे कि स्ट्रक्चरल आइसोमर क्या होता है और स्टीरियो आइसोमर क्या होता है, ओके। अभी यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसको एक एक पॉइंट से समझते हैं, ओके। सबसे पहले हम लोग जो स्ट्रक्चरल आइसोमर है उसको समझेंगे, देन उसके बाद जो आपका स्टीरियो आइसोमर है उसको समझेंगे, ओके। यहाँ पे अगर मैं इसका डेफिनेशन बोलूं तो डेफिनेशन क्या होता है स्ट्रक्चरल फॉर्मूला का, same molecular formula, okay, same molecular formula, okay, यानी जितने यहाँ पे कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन जो भी होंगे वो सेम होंगे, but different atom to atom connectivity, okay, but different atom atom connectivity. Okay, तो आपको ये समझ में आ गया, इसके अंदर जो अरेंजमेंट है वो आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो एटम एटम की कनेक्टिविटी है वो आपको डिफरेंट मिलेगी। जैसे सपोज मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक एग्जांपल लेता हूँ ताकि थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाए। ओके, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे मेरे पास क्या है, ए है जो कनेक्ट है बी से और बी कनेक्ट है सी से। तो एक तरह से आप कह सकते हो कि ये आपका सेंटर एटम हो गया जो कनेक्ट है ए से भी कनेक्ट है और बी से भी कनेक्ट है। ओके, लेकिन मैं क्या करता हूं, इसी चीज को मैं अगर इस तरीके से लिख दूं, A is connected to the C and C is connected to the B. अभी मुझे बताओ इसके अंदर बी क्या था, ए और सी से कनेक्टेड था, लेकिन इसके अंदर अभी जो बी है वो सिर्फ किससे कनेक्टेड है, सी से, ए से कनेक्टेड नहीं है। ओके, तो इसके अंदर क्या होगा कि एक एटम है, सपोज ये एटम है बी वाला, atom B is not connected to the atom A and B, A and C in another example. Okay, तो यहाँ पे अगर आप दूसरे एग्जाम, एग्जाम्पल में देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्लियरली कि यहाँ पे ए सी बी है और यहाँ पे आपका जो बी है वो दोनों से कनेक्टेड है, इसमें क्या है, सिर्फ एक ही कनेक्टेड है। ओके, अभी इसके अगर कुछ एग्जाम्पल अगर हम लोग देखें तो आपको थोड़ा सा और आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना है। ओके, सपोज यहाँ पे जो आपके आइसोमर है उसके अंदर मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ। ओके, ये एग्जाम्पल मैं क्या करता हूँ, C two okay H six O है। ओके, ये मेरे पास एग्जाम्पल है। इसको क्या मैं दो तरीकों से लिख सकता हूँ, जैसे आपका सी एच थ्री हो गया, ओके, यहाँ पे आपका सी एच टू हो गया और यहाँ पे आपका क्या हो गया, ओ एच हो गया। ओके, यहाँ पे हो गया। दूसरा तरीका है आपका यहाँ पे सी एच थ्री हो गया, यहाँ पे एक ऑक्सीजन है, यहाँ पे आपका सी एच थ्री हो गया। ओके, अभी इस दोनों में अगर आप कंपेयर करो तो इसके अंदर आपको डिफरेंट एटम टू एटम आपको अरेंजमेंट देखने के लिए मिलेगी, या फिर आप कनेक्टिविटी कह सकते हो। ओके, इसके अंदर आपको different atom to atom connectivity है। जैसे यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ क्या है, सी एच टू ग्रुप है और सी एच थ्री ग्रुप है, लेकिन ये वाले ऑक्सीजन में आप देखोगे कि दोनों ग्रुप क्या है, साइमल्टेनियसली क्या है, अटैच है। तो आपको ये वाले ग्रुप में आप देखोगे तो दोनों ग्रुप है, और ये वाले ग्रुप में अगर आप देखोगे तो सिर्फ क्या है, सी एच टू अटैच है। तो इन दोनों में आप देखोगे कि जो एटम टू एटम यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है वो क्या है, डिफरेंट है। ओके, इसके लिए ऐसे सब जो एटम होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल आइसोमर। ओके, तो स्ट्रक्चरल आइसोमर आपको समझ में आ गया होगा, जिसके अंदर आपके फॉर्मूला तो सेम होंगे लेकिन उनकी जो कनेक्टिविटी होगी एटम के साथ वो क्या होगी, डिफरेंट होगी। ओके, यहाँ पे एक और एग्जांपल हम लोग लेते हैं ताकि आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाए। ठीक है, यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे C four H nine C L ये एक आइटम हम लोग लेते हैं जिसको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, तो आपको एक थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा। ये आपका क्या है, क्लोरीन है। अभी इसी को मैं इस तरीके से भी क्या रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, यहाँ पे सी ये है, ओके, ये आपका ये आप क्लोरीन आ जाएगा, यहाँ पे ये, ये यहाँ पे एक क्लोरीन। अभी ये मुझे बताओ यहाँ पे क्या होता है, सी एच थ्री होता है, यहाँ पे आपका सी एच टू होता है, यहाँ पे आपका सी एच टू, यहाँ पे आपका सी एच टू और ये आपका सी एल। आप इतने तो पता होगा आपको कि ऐसे जो लाइन होती है केमिस्ट्री में, वो लाइन पे क्या होता है, यहाँ पे आपका सी एच थ्री होता है, यहाँ पे आपका सी एच टू होता है, यहाँ पे आपका सी एच होगा, यहाँ पे आपका सी एच थ्री होगा। ओके, तो आपको इतना तो समझ में आ गया होगा। अभी ये क्या है आपका वन क्लोरोब्यूटेन है। ओके, वन क्लोरोब्यूटेन है। अभी वन क्लोरोब्यूटेन यहाँ पे आपको दिख रहा है और यहाँ पे आपका क्या है, टू क्लोरोब्यूटेन है। ओके, टू क्लोरोब्यूटेन, दोनों में अगर आप देखोगे कि अगर आप पोजीशनिंग इसकी करो तो ये आपका क्या है, यहाँ पे मैं अलग कलर से पोजीशनिंग करता हूँ, ये आपका वन नंबर है, ये आपका टू नंबर है, ये आपका थ्री, ये आपका फोर और ये आपका फाइव है। ओके, उसी तरीके से ये आपका वन है, ये आपका टू है, ये आपका थ्री है, ये आपका फोर है और ये आपका एक फाइव हो गया, आप ले लो यहाँ पे। ओके, इस तरीके से आपने क्या किया, इसको रिप्रेजेंट किया। अभी मुझे बताओ कि ये दोनों में अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों के अंदर जो पोजीशनिंग है क्लोरीन की वो क्या है, डिफरेंट है। इसके लिए हम इसको भी क्या कहेंगे, इसको भी हम लोग कहेंगे स्ट्रक्चरल आइसोमर। ओके, तो आपको स्ट्रक्चरल आइसोमर बहुत क्लियर हो गया होगा। अगर आपको फिर भी क्लियर नहीं होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक और एग्जांपल है उसको लेते हैं और उससे आपको समझाते हैं। ओके, जैसे यहाँ पे एक और एग्जांपल हमने कंसीडर किया, वो क्या है, यहाँ पे हमारा क्लोरोबेंजीन है। ओके, ये हमारा सिंपल सा एक क्लोरोबेंजीन है। जो क्लोरीन है वो आपको यहाँ पे अपर मोस्ट पार्ट यानी ऑर्थो पे आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। हम क्या करते हैं, इसको, इसकी पोजीशन है हम लोग चेंज कर देते हैं। अगर सपोज यहाँ पे इसको भी अगर मैं क्या कह सकता हूँ, ये भी यहाँ पे एक क्लोरीन है, दूसरा क्लोरीन आपका यहाँ पे है। ओके, दो क्लोरीन है, तो सपोज मैं क्या करता हूँ, एक क्लोरीन को यहाँ पे कांस्टेंट रखता हूँ, ठीक है, और दूसरे क्लोरीन की जो पोजीशन है वो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे ये भी हो गया, ये आपका दोनों का जो पोजीशन है आपका यहाँ पे हमने क्या किया, चेंज कर दिया। अभी मुझे बताओ क्या ये दोनों डाइक्लोरीन है, डाइक्लोरोबेंजीन है? बिल्कुल है, लेकिन डाइक्लोरोबेंजीन में आप डायरेक्टली ऐसा नहीं कह सकते हो इसको। ये क्या है, पहला वन वन, यहाँ पे वन क्या है, अगर वन ऑर्थो है तो दूसरा टू पैरा डाइक्लोरोबेंजीन होगा, यहाँ पे वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन होगा, वन फोर पैरा डाइक्लोरोबेंजीन होगा, वन थ्री यहाँ पे one para three ortho dichlorobenzene होगा। तो इस तरीके से क्या करोगे आप, इस चीज को आप रिप्रेजेंट करोगे। तो इसकी जो अरेंजमेंट आएगी इसमें भी अगर आप देखोगे कि जो एटम एटम की जो कनेक्टिविटी है, ओके, ये क्या है, बिल्कुल भी सेम नहीं है। ओके, तो इस चीज को भी हम लोग क्या कहेंगे, स्ट्रक्चरल आइसोमर हम लोग इसको भी कहेंगे। ओके, तो आपको स्ट्रक्चरल आइसोमर क्या होता है वो आपको समझ में आ गया होगा। ओके, आप चाहो तो यहाँ पे एक और एग्जांपल यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने क्या किया, यहाँ पे एक एग्जांपल ले लिया, यहाँ पे हमने एग्जांपल में लिया C five H eleven B R. Okay, अभी यहाँ पे क्या आप इसको बहुत अलग-अलग तरीकों से रिप्रेजेंट करते हो, one two three four and five. यहाँ पे आपका क्या है, बी आर है। यहाँ पे आपका क्या है, one two three four five. यहाँ पे आपका सेकंड पे क्या है, यहाँ पे बी आर है। उसके बाद one two three four five. Okay, यहाँ पे आपका क्या है, थर्ड पे आपका क्या है, बी आर है। ओके, तो यहाँ पे आप, अगर आप देख रहे तो यहाँ पे आपके पांच पांच यहाँ पे आपके कार्बन एटम है, पांचों में ये क्या हो गया आपका वन ब्रोमो पेंटेन हो गया। ओके, ये वन ब्रोमो पेंटेन, ये आपका क्या हो गया two bromo, okay, two bromo pentane हो गया। ये आपका क्या हो गया थ्री ब्रोमो, ओके, पेंटेन हो गया। इस तरीके से अगर आप देखोगे कि तीनों में जो एटम एटम की कनेक्टिविटी है, ओके, वो एटम एटम की जो कनेक्टिविटी है वो क्या है, बहुत ज्यादा डिफरेंट है। इसके लिए इसको भी हम लोग क्या कहेंगे, स्ट्रक्चरल आइसोमर। ओके, तो आपको इतना तो पता चल गया होगा कि स्ट्रक्चरल आइसोमर होता क्या है, किस तरीके से उसको हम लोग देखते हैं, किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, इतना आपको आइडिया आ गया होगा। ओके, अभी यहाँ पे हम लोग बात करते हैं स्टीरियो आइसोमर की। ओके, कि आपका स्टीरियो आइसोमर एक्चुअली में होता क्या है, इसका डेफिनेशन क्या है, वो सबसे पहले हम जानते हैं। इसका डेफिनेशन कहता है कि इसके अंदर आपको सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ओके, ये आपका है, एंड सेम आपको इसके अंदर and same atom to atom connectivity भी आपको देखने के लिए मिलती है स्टीरियो आइसोमर में।
अभी इसके अंदर जो डिफरेंट होता है वो क्या होता है आपका, बट डिफरेंट आपको इसके अंदर जो अरेंजमेंट है वो आपको देखने के लिए मिलता है इन द स्पेस। ओके, तो डिफरेंट अरेंजमेंट इन स्पेस ये आपका क्या है, यहाँ पे एक हाईलाइट पॉइंट है। यहाँ पे अगर आपने स्ट्रक्चरल आइसोमर में देखा तो यहाँ पे जो एटम एटम की कनेक्टिविटी थी वो आपको डिफरेंट थी, लेकिन यहाँ पे आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी सेम है, एटम एटम की जो कनेक्टिविटी है वो भी सेम है, लेकिन यहाँ पे जो अरेंजमेंट है स्पेस में, ओके, वो क्या है यहाँ पे आपको डिफरेंट देखने के लिए मिल रही। ओके, आप इसको एग्जाम्पल के तौर पे भी आप समझ सकते हो। यहाँ पे अगर आप मैंने एग्जाम्पल लिया C five H eleven B R, okay, ये मेरा एक, सॉरी, यहाँ पे एग्जाम्पल, ये वाला एग्जाम्पल नहीं, ओके, ये वाला एग्जाम्पल हमने प्रीवियस किया था, ठीक है, ये वाला एग्जाम्पल आपको यहाँ पे स्ट्रक्चरल में किया था हमने, सॉरी। तो यहाँ पे ये जो एग्जाम्पल आएगा वो क्या आएगा आपका C four, okay, H nine B R, okay, ये आपके पास एक एग्जाम्पल है। सपोज मैं इसको यहाँ पे जो एक सौ हर्ट्ज प्रोजेक्शन है उसके तहत इसको यहाँ पे बनाता हूँ। जैसे यहाँ पे आपका क्या हो गया, यहाँ पे अगर, अगर आप उसको देखोगे आप अपर साइड यानी अबव द प्लेन, तो यहाँ पे आपका बी आर है और यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका सी एच थ्री है और यहाँ पे आपका क्या है, हाइड्रोजन है। ओके, अगर आप इसको यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपका सी एच थ्री है, ओके, यहाँ पे आपका बिलो द प्लेन यहाँ पे क्या आएगा आपका, यहाँ पे ये आपका हाइड्रोजन और बिलो द प्लेन क्या आएगा आपका, यहाँ पे ब्रोमीन आएगा। ओके, यहाँ पे एक ही ब्रोमीन है तो यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे भी आपका हाइड्रोजन आएगा। ओके, अगर मैं इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करूं, सपोज कि यहाँ पे आपका अगर जो बिलो द, यहाँ पे अबव द प्लेन है, ओके, अबव द प्लेन आपका हाइड्रोजन आ जाए और बिलो द प्लेन क्या आ जाएगा आपका बी आर हो गया, यहाँ पे आपका ये सी एच थ्री हो गया। ओके, तो अगर मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट करूं तो मुझे बताओ इसके अंदर एटम एटम की तो कनेक्टिविटी सेम है, ओके, यानी कार्बन के साथ आपको ब्रोमीन, हाइड्रोजन और सी एच थ्री देखने के लिए मिल रहे हैं, यहाँ पे भी आपको कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन और सी एच थ्री देखने के लिए मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप अबव द प्लेन देखोगे तो पहले में आपका क्या था, बी आर था, सेकंड वाले में क्या हो गया आपका हाइड्रोजन हो गया। ओके, तो ऐसे सब एटम को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टीरियो आइसोमर बोलते हैं। ओके, तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि स्टीरियो आइसोमर में आपको क्या देखना है और आपका जो स्ट्रक्चरल आइसोमर है उसके अंदर आपको क्या देखना है। ओके, आप चाहो तो इसको एक और एग्जांपल से भी समझ सकते हो। जैसे मेरे पास क्या है यहाँ पे, ये सपोज ये आपका क्या है, हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपका क्लोरीन है, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या है, क्लोरीन है और यहाँ पे क्या है आपका हाइड्रोजन है। ओके, अभी मैं क्या करता हूँ, इस चीज को मैं इस तरीके से अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका क्लोरीन है, ठीक है, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपका क्लोरीन है और यहाँ पे आपका क्या है, हाइड्रोजन। ओके, अभी मुझे बताओ इसके अंदर क्या आपको इस कार्बन के ऊपर हाइड्रोजन और क्लोरीन देखने के लिए मिल रहे हैं, ऑफ कोर्स देखने के लिए मिल रहे हैं। आप मुझे बताओ क्या ये वाले कार्बन के ऊपर आपको क्लोरीन और हाइड्रोजन देखने के लिए मिल रहे हैं? बिल्कुल देखने के लिए मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये जो आपको पूरा जो यहाँ पे ये है वो आपको ट्रांस पोजीशन में देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको क्या है, सिस पोजीशन में देखने के लिए मिल रहा है। ट्रांस यानी अपोजिट, सिस यानी सेम साइड पे। ओके, तो दोनों जो क्लोरीन है आपको, दोनों क्लोरीन आपको अपर साइड में देखने के लिए मिल रहे हैं। तो इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, एक तरह से इसके अंदर जो एटम एटम की जो कनेक्टिविटी है, ओके, ये सेम है, ठीक है, ये आपको डिफरेंट नहीं है। इसके अंदर जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो भी सेम है। यहाँ पे भी आपका अगर आप इसको काउंट करोगे तो ये सेम निकलेगा। इसके अंदर अगर आप ये देखोगे कि इसका जो अरेंजमेंट है, ओके, इसका जो अरेंजमेंट है, अरेंजमेंट क्या है आपका, arrangement is not equal to, ये क्या है, एक तरह से आप कह सकते हो कि अरेंजमेंट क्या है आपका डिफरेंट है। ओके, और ये जो सिस ट्रांस आइसोमर होते हैं इसी को हम लोग जियोमेट्रिकल आइसोमर भी बोलते हैं। आप जाके ये पढ़ोगे आगे जाके, cis trans isomer is also known as geometrical isomer. Okay, तो हम लोग सिस ट्रांस को ज्योमेट्रिकल आइसोमर से भी क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, जो आगे जाके आप जो आने वाले लेक्चर्स हैं उसके अंदर आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। ओके, यहां तक आपको ये बहुत क्लियर हो गया हुआ आइसोमर कि आइसोमर के दो टाइप क्या होता है। अभी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, ओके, ये जो तीन क्वेश्चन यहाँ पे मैं जो लिख रहा हूं ना वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है कि आपको ये बताना है कि जो रिलेशन है वो क्या है, या फिर आप और यहाँ पे आ, तीन नहीं, यहाँ पे एक ही क्वेश्चन है। जैसे यहाँ पे आपको क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि what is the relation between, okay, यहाँ पे आपको तीन में क्या करता हूं, यहाँ पे आपको डायग्राम देता हूं A B and C. Okay, पहला क्या है यहाँ पे आपको ये देखना है, पहला यहाँ पे आपका हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपका ब्रोमीन है, ओके, यहाँ पे आपका क्या है, यहाँ पे आपका ब्रोमीन है, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन है। पहले मैं इसको क्या करता हूँ, ड्रॉ कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखो कि तीनों को हमने ड्रॉ कर लिया, ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, अभी सी हो गया। अभी यहाँ पे क्वेश्चन में हमें क्या पूछा है, सिंपली आप लोग पूछा गया है कि आपको रिलेशन बताना है। रिलेशन किसके बीच में, ए एंड बी के बीच में, ओके, बी एंड सी के बीच में, सी एंड ए के बीच में आपको क्या करना है, रिलेशन बताना है। और रिलेशन आपको क्या बताना है कि क्या ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर है, यानी आप कह सकते हो कि क्या ये स्ट्रक्चरल आइसोमर है या फिर STEREOisomer है। ओके, आपको सिर्फ इतना ही क्या करना है, इसके बारे में बताना है। ओके, अगर आप यहाँ पे ए और बी को कंपेयर करोगे, ओके, जैसे आपका ए क्या है यहाँ पे, ये देखो आपका ऊपर हाइड्रोजन है, नीचे आपका ब्रोमीन है। ओके, यहाँ पे ऊपर आपका ब्रोमीन है, नीचे आपका क्या है, हाइड्रोजन है। और अगर आप बी को देखोगे तो बी में क्या है, ऊपर आपका ब्रोमीन है, नीचे आपका हाइड्रोजन है। ओके, यहाँ पे आपका ब्रोमीन है और यहाँ पे आपका क्या है, हाइड्रोजन है। यहाँ पे मुझे बताओ क्या ये कार्बन के साथ हाइड्रोजन और ब्रोमीन है? बिल्कुल है। क्या ये कार्बन के साथ हाइड्रोजन और ब्रोमीन है? बिल्कुल है। क्या ये कार्बन के साथ हाइड्रोजन और ब्रोमीन है? बिल्कुल है। क्या ये वाले कार्बन पे आपको हाइड्रोजन और ब्रोमीन देखने के लिए मिल रहे हैं? बिल्कुल देखने के लिए मिल रहे हैं। तो क्या ये मैं कह सकता हूं कि इसके अंदर आपको सेम जो कनेक्टिविटी है एटम एटम की, वो आपको देखने के लिए मिल रही है। सेम एटम एटम कनेक्टिविटी आपको देखने के लिए मिल रही है। ओके, लेकिन यहाँ पे अगर मुझे बात करो कि ऊपर वाले में अगर आप देखो तो यहाँ पे आपको ट्रांस मिल रहा है, यहाँ पे आपको सिस मिल रहा है। ओके, यहाँ पे आपको ट्रांस, यहाँ पे आपको सिस। तो इसके अंदर क्या होगा कि जो स्पेस में डिफरेंट अरेंजमेंट है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, different arrangement in space. Okay, तो डिफरेंट अरेंजमेंट इन स्पेस आपको है। इस चीज को आप क्या कह सकते हो, इस चीज को आप कह सकते हो STEREOisomer. ओके, तो ये आपका क्या है, STEREOisomer है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी उसी तरीके से अगर आप बी और सी को कंपेयर करो, ओके, सी क्या है आपका, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपका हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपका ब्रोमीन है, यहाँ पे आपका ब्रोमीन है। अभी मुझे बताओ इसके अंदर अगर आप देखो कि, कि क्या ये हाइड्रोजन पे ब्रोमीन हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपको ब्रोमीन और हाइड्रोजन देखने के लिए मिल रहे, बिल्कुल नहीं दिख रहे। इसके अंदर जो एटम एटम की जो कनेक्टिविटी है वो आपको इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिल रही है। तो आप पहला ही पॉइंट देख के आप बता सकते हो कि ये क्या है, आपका स्ट्रक्चरल आइसोमर है। ओके, ये आपका स्ट्रक्चरल आइसोमर है। उसी तरीके से अगर आप ए को और सी को कंपेयर करो, ओके, अगर आप देखो कि ये वाला है कार्बन पे आपको बी आर बी आर देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पे आपको बी आर और एच देखने के लिए मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है आपको अलग-अलग देखने के लिए मिल रहा है। तो ये भी क्या है आपका स्ट्रक्चरल isomer. Okay, तो आपको इतना क्लियर हो गया होगा कि आपको किस तरीके से आपका चाहे स्टीरियोमर हो या फिर स्ट्रक्चरल आइसोमर हो, वो दोनों चीजें आप कैसे फाइंड कर सकते हो। ओके, तो यहाँ तक आपको बहुत क्लियर हो गया होगा, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ पे मैं आपके लिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे दे सकता हूँ और आप इसको खुद से सॉल्व करोगे और मुझे आप कमेंट करके बताओगे कमेंट सेक्शन में कि इसका जो आंसर है वो क्या होगा। ओके, आपको यहाँ पे मैं तीन यहाँ पे ये देता हूँ, पी, क्यू और आर। ओके, आपको ये तीनों को क्या करना है, यहाँ पे कंपेयर करना है। तीनों को कंपेयर करके आपको मुझे इसका जो आंसर है वो आपको बताना है। ओके, ये आपका यहाँ पे जो ये कंपाउंड है वो आपको देता हूँ। यहाँ पे ये आपका Cl हो गया, ये आपका डैश डैश आपका हाइड्रोजन, ये ओके। सेकंड है आपका ये एक दो तीन चार, यहाँ पे भी आपके चार, एक दो तीन चार। ओके, यहाँ पे आपका क्लोरीन यहाँ पे आएगा, ठीक है, यहाँ पे आपका क्लोरीन यहाँ पे डैश डैश पे आएगा। ओके, ये आपका क्लोरीन, ये आपका क्लोरीन, ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, ये आपका सी हो गया। अभी मुझे आपको सिर्फ ये बताना है, ओके, आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि ए और बी में क्या रिलेशन है, ओके, बी और सी में क्या रिलेशन है और सी और ए में क्या रिलेशन है। ओके, ये तीनों का जो आंसर है आप मुझे क्या करोगे, कमेंट करके आप बताओगे मुझे, ठीक है। आप चाहो तो हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे भी आप हमें भैंस मैसेज भेज सकते हो और वहां पे भी आपके जो आंसर है आप हमसे शेयर कर सकते हो। ओके, तो यहां तक तो आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अभी यहाँ पे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था वो नेक्स्ट टॉपिक को यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या था हमारा, Representation वाला। ओके, तो Representation का जो टॉपिक था उसको हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। Representation का मतलब ही होता है कि किसी के समक्ष रखना, रिप्रेजेंट करना, प्रेजेंट करना। ओके, अगर आपको किसी ने कहा कि आप किसी चीज को प्रेजेंट करो तो आप क्या करोगे, प्रेजेंट करोगे, उसी को हम लोग यहाँ पे Representation कहते हैं। Representation में आपको चार चीजें आप पढ़ने के लिए मिलेगी। सबसे पहला है आपका वेज और डैश बैंड। ओके, वेज और यहाँ पे जो डैश, यहाँ पे वेज डैश Representation, ये आपका सबसे पहला है। ओके, ये आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए मिलने वाला है। दूसरा है आपका यहाँ पे, दूसरा है आपका Fischer projection. Okay, Fischer projection में आपको यहाँ पे पढ़ने के लिए मिलेगा फिशर Representation. ओके, तीसरा है आपका यहाँ पे न्यूमन। ओके, न्यूमन Representation. ओके, उसके बाद चौथा है आपका यहाँ पे सॉहर्स। ओके, Representation, ओके। तो यहाँ पे ये क्या है आपका सॉहर्स Representation, ओके। तो आपको इतना समझ में आ गया होगा कि अलग अलग टाइप के चार कौन से रिप्रेजेंटेशन आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, चारों टाइप कैसे होते हैं, ओके। आपने देखा होगा कि वेज और डैश में कैसा होता है, ओके। ये जो आपका अगर आपके पास यहाँ पे कोई ये दिया है तो ये अगर आप इस तरीके के जो बॉन्ड देखते हैं यहाँ पे ये सॉलिड, इसको हम लोग वेज बोलते हैं, ओके। अगर आपने इस तरीके के जो बॉन्ड होते हैं ये देखे होंगे, इसको हम लोग डैश बोलते हैं, ओके। उसी तरीके से अगर आप फिशर प्रोजेक्शन में जाते हो तो फिशर प्रोजेक्शन में हम लोग आपने इस तरीके का बहुत सारा डायग्राम देखा होगा, एक्स एक्स, ओके, यहाँ पे आपका ए बी सी डी इस तरीके के डायग्राम आपने देखे होंगे। अगर आप न्यूमन में जाते हो तो न्यूमन में भी आपने देखा होगा कि यहाँ पे सबसे पहले आपका ये जो मेन वाला होता है, ओके, इस तरीके से अगर आपका यहाँ पे ए है, ये आपका बी है, ये आपका सी है, तो इसके अपोजिट में आपको आएगा यहाँ पे इस तरीके से, ओके, ये आपका ए वन हो जाएगा, ये आपका बी वन हो जाएगा, ये आपका सी वन हो जाएगा, ओके। और आप सौ हर्ट्ज में देखते होंगे, सौ हर्ट्ज में इस तरीके से आपको ये, ओके, आपको देखने के लिए मिलता है, ओके। तो आपको ये तो क्लियर हो गया कि आप किस तरीके से ये सारी चीजें आपको करनी है, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप हम लोग एक एक चीज को यहाँ पे डिस्कस करते हैं और आपको यहाँ पे हम लोग बताते हैं कि किस तरीके से आपको ये सारी चीजें करनी है, ओके। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं जो वेज और डैश बॉन्ड है उसके बारे में, ओके। वेज डैश रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से हम लोग करते हैं वो सबसे पहले हम देखते हैं। तो ये सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि रिप्रेजेंटेशन होता कैसे है। अगर आपने देखा होगा कि जैसे यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक कंपाउंड लेता हूँ, ओके। यहाँ पे मेरे पास एक कंपाउंड है जिसके अंदर आपने इस तरीके का आपने बहुत बार ये देखा होगा, ओके, और आपको इस तरीके का भी आपने ये देखा होगा, ओके, डैश डैश करके भी, और इस तरीके से सॉलिड बॉन्ड भी आपने देखा होगा, ओके। ये दोनों बॉन्ड जो रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे अगर आपका ये सॉलिड बॉन्ड है, ओके, तो ये जो सॉलिड बॉन्ड होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, विज बॉन्ड कहते हैं, ओके। ये आपका विज बॉन्ड हो गया, और ये जो आपका डैश डैश बॉन्ड है, ओके, इसको हम लोग डैश बॉन्ड कहते हैं, ओके। और ये जो विज बॉन्ड होता है ये होता है आपका अबव द प्लेन, ओके, यानी प्लेन के ऊपर होता है, और ये जो होता है आपका बिलो द प्लेन होता है, ओके, बिलो द प्लेन. तो ये तो दो चीजें हैं, आपको ये दो चीजें आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है कि किस तरीके से आपको करना है जी, ओके। जैसे अगर आप इसको इस तरीके से भी देख सकते हो, सपोज यहाँ पे मेरे पास क्या है, एक यहाँ पे मैं एक ये लेता हूँ, कंपाउंड लेता हूँ, ठीक है। इस कंपाउंड में मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक वेज और एक डैश बनाया, ओके। ये आपका क्या है, यहाँ पे आपका ये वेज बॉन्ड है, ये आपका क्या है, एक डैश बॉन्ड है, ओके।
अभी क्या होता है इसके अंदर कि जो आपका यहाँ से, ओके, ये आपका ये एक सिंगल यहाँ से यहाँ तक ये जो एक है, ओके, ये आपका दूसरा पार्ट है। इस दोनों पार्ट को अगर मैं यहाँ पे एनालाइज करता हूँ, ओके, तो आप एनालाइज करके आप बता सकते हो कि ये वाला क्या है आपका up elevated, okay, up elevated part है, ओके, और ये वाला क्या है आपका डाउन एलिवेटेड पार्ट, ओके। तो इस तरीके से आप इसको भी देख सकते हो कि अप एलिवेटेड पार्ट कौन सा होता है, जहां पे आपको ऑलवेज जो सॉलिड बॉन्ड है, वेज बॉन्ड है, वो आपको देखने के लिए मिलेगा। आप ये भी देख सकते हो कि जहां पे आपको डाउन देखने के लिए मिल रहा है, ओके, यहाँ पे आप डाउन देख सकते हो, यहाँ पे आपको ऑलवेज क्या देखने के लिए मिलेगा, जो डैश डैश बॉन्ड होता है वो आपको देखने के लिए मिलेगा, ओके। तो ये था हमारा जो पहला रिप्रेजेंटेशन था वो उसका, ओके। अगर आप इसके सेकंड पार्ट पे आते हो कि सेकंड टाइप क्या है, ओके, तो सेकंड टाइप है आपका जो फिशर प्रोजेक्शन है, ओके, तो जो आपका फिशर रिप्रेजेंटेशन है, ओके, उसको हम लोग किस तरीके से करते हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ओके, ये भी बहुत सिंपल है। फिशर में आप क्या होता है कि सपोज आपके पास यहाँ पे कोई ये है, ओके, हम लोग उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे आपका अगर एक्स है तो यहाँ पे भी आपका एक्स आएगा, यहाँ पे आपका ए है तो ये आपका बी आएगा, यहाँ पे आपका सी है तो ये आपका डी आएगा, ओके। तो यहाँ पे ऊपर नीचे आपके सेम होते हैं, ओके। यहाँ पे ए ए ए ए ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ओके। यहाँ पे क्या होगा, अगर सपोज मैं इसको वेज और डैश बॉन्ड में रिप्रेजेंट करता हूँ तो वेज और डैश बॉन्ड में कैसा आएगा ये आपको यहाँ पे देखना है, ओके। तो ये अगर सपोज आपका सॉलिड बॉन्ड है यानी वेज बॉन्ड है तो ये भी क्या आ जाएगा आपका सॉलिड बॉन्ड आ जाएगा, ओके। और ये आपके इसके आ जाएंगे, यहाँ पे आपके ये डैश बॉन्ड आ जाएंगे यहाँ पे, और सॉलिड बॉन्ड पे ये क्या हो जाएगा आपका, अगर आप एक तरीके से रिप्रेजेंट करो ये आपका एक्स हो गया तो ये आपका ए ले सकते हो, ओके, ये भी आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, तो ये भी आपका बी हो गया, ओके। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, जो फिशर प्रोजेक्शन रिप्रेजेंटेशन है उसको हम लोग करते हैं, ओके। आप चाहो तो इसके क्वेश्चन को भी हम दिखाएंगे आप नेक्स्ट वाले लेक्चर में, ओके, नेक्स्ट वाले वीडियो में आप देखोगे कि किस तरीके से फिशर रिप्रेजेंटेशन का इस्तेमाल करके हम लोग बहुत सारे जो क्वेश्चन है उसको हम लोग सॉल्व करते हैं, ओके। उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट आपका टाइप दिया था, यहाँ पे दोनों टाइप को हम लोग करने की कोशिश करेंगे, तीसरा चौथा। नेक्स्ट टाइप दिया था आपको न्यूमन प्रोजेक्शन, ओके, ये आपका न्यूमन क्या था, रिप्रेजेंटेशन था, ओके, रिप्रेजेंटेशन, ओके। तो ये न्यूमन रिप्रेजेंटेशन आपका थर्ड टाइप था। फोर्थ वाला टाइप क्या था आपका, यहाँ पे सौ हॉर्स प्रोजेक्शन था, ओके, सौ Horse representation, okay, representation, okay. तो यहाँ पे आपके ये जो दोनों टाइप है उसको यहाँ पे हम लोग एक सिंगल स्लाइड में डिस्कस करते हैं। अगर आप न्यूमन यहाँ पे प्रेजेंटेशन को अगर आप देखते हो तो न्यूमन प्रेजेंटेशन आप किस तरीके से करते हो, यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करते हो, यहाँ पे सपोज ये आपके पास क्या है, एक सिंगल आइटम है, ओके। यहाँ पे आपने क्या किया, इसका सेंटर पार्ट लिया, यहाँ से अपना यहाँ पे यहाँ से आपका Z आया, ये आपका कॉमन होगा, ओके, ये दोनों में। उसके बाद यहाँ से आपका ये आपका X हो गया, ये आपका Y हो गया, ओके। इसी के बाद क्या होता है, इसी से एक जो एक साइड बाय साइड यहाँ से एक जो ऊपर वाला पार्ट होता है पीछे साइड वाला वो यहाँ से निकलता है, तो ये भी आपका Z आएगा, यहाँ से भी आपका एक X निकलेगा और यहाँ से भी आपका एक Y निकलेगा, ओके। ये बिलो द प्लेन होता है और ये आपका अबव द प्लेन होता है, इसके लिए इसको इस तरीके से लिखते हैं। और ऐसे जो स्ट्रक्चर होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्लिप्स बोलते हैं, ओके। यानी आपने देखा होगा कि एक्लिप्स कैसा होता है कि जब आपका ये मून है, ओके, ये मून है, जब मून बहुत ज्यादा डिस्टेंस पे होता है अर्थ के, तो ये क्या करता है, अर्थ को कवर कर लेता है। यहाँ से जो भी सन की जो रेस आती है उस रेस को क्या करता है, ये ब्लॉक कर देता है। इसके लिए आपने देखा होगा कि बहुत टाइम, बहुत मतलब आपने देखा होगा कि साल में ऐसे दो तीन बार मौके आते हैं जहां पे आपको सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण देखने के लिए मिलते हैं। तो चंद्र ग्रहण में क्या होता है कि मून होता है, वो मून जो अर्थ को जाने वाले लाइट होती है उसको क्या करता है, रोकता है, ओके। और इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्लिप्स बोलते हैं, यानी ग्रहण। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपको ये जो स्ट्रक्चर है वो आपको देखने के लिए मिल रहा है। सपोज मैं क्या करता हूँ, ये जो स्ट्रक्चर है उसको 180 डिग्री रोटेट कर देता हूँ, ओके। रोटेट करने के बाद क्या होगा कि ये जो स्ट्रक्चर है इस तरीके से आपको फॉर्म होते हुए दिखेगा। यहाँ पे आपका ये तो सेम है, आपका ये जेड है, ओके, यहाँ पे आपका और ये ये आपका एक्स है और ये आपका वाई है, ओके। यहाँ पे क्या होगा, अगर आप 180 पे करोगे तो यहाँ पे एक्स आ जाएगा, ओके, यहाँ पे आपका वाई आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, जेड आ जाएगा। ये बिलो द प्लेन है, तो आप इस चीज को ये मत करना कि ये बहुत बाजू बाजू है, ये क्या है, सामने है, ओके। यानी जैसे सामने कैसे कह सकता हूं कि जैसे ये थंब है ना, तो थंब आप क्या करो, इस अपने तरफ कर लो, और ये जो पीछे वाला साइड है ये एक्स है, और ये वाला एक्स क्या है, थंब है, थंब का ये नेल है, और ये पीछे क्या है, आपकी जो सबसे छोटी वाली उंगली है ये है, ओके। तो इस तरीके से आप इसको समझो तो आप समझ पे समझ जाओगे, ओके।
उसके बाद अगर आप यहाँ पे जो सॉहर्स प्रोजेक्शन है, अगर आप सॉहर्स प्रोजेक्शन को कभी आपने एनालाइज किया होगा तो आपको पता चलेगा सॉहर्स प्रोजेक्शन कैसा होता है कि आप इस तरीके से, ठीक है, आप क्या है यहाँ पे स्टैंडिंग खड़े हो, ठीक है, ये आपका फेस है, ठीक है, ये आपका लेफ्ट हैंड है, ये आपका राइट हैंड है, ये आपका लेफ्ट, ये आपका राइट है, ओके, ये आपके क्या है यहाँ पे दोनों पैर हैं। अभी सपोज आप क्या हो गए यहाँ पे सीधे खड़े थे, लेकिन आप क्या हो गए टेढ़े खड़े हो गए, ओके। तो टेढ़े खड़े होने के बाद क्या होगा, आपकी जो यहाँ पे ये तो आपका सेम ही होगा, ये आपका, ये भी आपका सेम होगा, ये आपके पैर आपके डिफरेंट हो जाएंगे। अगर सपोज यहाँ पे आपका जो हाथ है यहाँ पे था, ये आपका यहाँ पे आ जाएगा, ये आपका राइट यहाँ पे आ जाएगा, ये आपकी मुंडी है, ओके। तो ये आपको समझ में आ गया। उसी तरीके से अगर आप इसको एक्सटेंड करते हो यहाँ पे, ओके, तो ये आपका ये और ये हो जाएगा इस तरीके से। उसके बाद ये भी किस तरीके से हो जाएगा, यहाँ पे ये और ये, तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स आ जाएगा, यहाँ पे वाई आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका जेड आ जाएगा। ये आप समझ गए। तो यहाँ पे भी अगर आपने लिया इसी तरीके से, यहाँ पे आपने एक्स लिया, यहाँ पे आपने वाई लिया और ये आपका जेड हो गया, ओके। अगर आप इन दोनों को अगर मैच करते हो, इसको मैं एक तरह एक साथ थोड़ा सा इसको क्लियर करता हूँ, ओके, ताकि आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ जाए, ओके। तो आपने ये समझा कि अगर आप यहाँ पे स्टैंडिंग खड़े हो, ठीक है, सीधे खड़े हो, सीधे खड़े हो, लेकिन आपने क्या किया, सीधे खड़े होने के बाद आपने थोड़ा सा टर्न ले लिया, इस तरीके से आप खड़े हो गए, ओके। आपने कुछ और चेंज नहीं किया है, आपने इस तरीके से खड़े हो गए। आपका जो दोनों हाथ दिख रहा था सिर्फ उसमें से क्या होगा, सिर्फ ये वाला लेफ्ट वाला हाथ दिखेगा और राइट वाला आपका नहीं दिखेगा, ओके। यानी ये बिलो द प्लेन चले गया और ये आपका अबव द प्लेन चले गया। इस तरीके से इसको मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। ये आपकी मुंडी है तो मुंडी तो सेम ही रहेगी ना, मुंडी आपकी कहीं नहीं जा रही, ओके, मुंडी आपको हर जगह से आपको देखने वाली है। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको करना है, ओके। तो ये क्या है आपकी, सपोज ये आपकी मुंडी है, तो मुंडी आपकी इसी तरीके से है, ओके। ये आपके दोनों हाथ हैं, ये आपके एक्स हो गए, ये आपके वाई हो गए दो हाथ। उसी तरीके से ये भी आपके दो हाथ हैं, एक्स और वाई है, ओके। और ये आपकी क्या है, मुंडी है, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इस चीज को मैं रोटेट कर देता हूँ। अगर मैंने इसको 180 रोटेट किया तो ये क्या हो जाएगा, जैसे आपका ये पैर है तो पैर आपका क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, और ये जो ये आपका जो पैर है, पैर ऊपर आ जाएगा, मुंडी आपकी नीचे आ जाएगी, ओके। उसी तरीके से करना है तो ये क्या आ जाएगा आपका, अगर आप यहाँ पे इसको रोटेट करते हो, इसको आप एज इट इज रखते हो, ये आपका कार्बन नंबर दो को रोटेट करते हो तो ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे ये तो सेम हो जाएगा आपका, एक्स और वाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका जो मुंडी है सपोज ऊपर चले गया, ओके, ये आपकी मुंडी है। अभी आपने इसको 180 डिग्री रोटेट किया तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका जो एक्स है, यहाँ पे आपका ये एक्स क्या इधर आ जाएगा, बिल्कुल नहीं आएगा, ये सिंपल नीचे आ जाएगा, यहाँ पे वाई आ जाएगा, यहाँ पे आपका एक्स आ जाएगा, ओके। इस चीज को हम लोग बोलते हैं सॉहर्स प्रोजेक्शन बोलते हैं, ओके। ये आपका मुंडी, ये आपका मुंडी, ओके। तो इस तरीके से आप देख सकते हो दोनों अपोजिट हो गया, ये भी दोनों क्या हो गए, अपोजिट हो गए, ओके।
और ऐसे जो फॉर्मेशन होते हैं उसको, ये वाले फॉर्मेशन को हम लोग स्टैगर्ड बोलते हैं, ओके। और ये वाले फॉर्मेशन को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्लिप्स बोलते हैं, ओके। तो यहाँ तक आपको बहुत क्लियर तरीके से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको छोटा मोटा कोई भी डाउट होता है तो आप लोग हमें कमेंट करके बोल सकते हैं। उसका जो स्क्रीनशॉट है आप अपने पास रखें, हमें आप टेलीग्राम पे भेज सकते हैं, आप इंस्टा पे भेज सकते हैं, ओके। वहां पे आपके सारे के सारे जो डाउट्स हैं आपको क्लियर करके मिल जाएंगे, ओके। और उसके बाद अगर आपको फिर भी कुछ डाउट रहता है तो प्लीज आप लोग हमें नेक्स्ट लेक्चर में, आप जब भी वीडियो आएगी उसके अंदर भी आप पूछ सकते हैं प्रीवियस वाला, ठीक है। ऐसी कोई बात नहीं है कि नए लेक्चर में आप प्रीवियस वाले डाउट्स नहीं पूछ सकते, आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो पूरा लेक्चर है यहाँ पे खत्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिए, हमें सपोर्ट करिए, ताकि हम ऐसे ही बहुत सारे कमाल के आपके लिए जो कंटेंट है CSIR NET और GATE के आपके लिए हम लाते रहें, ओके। तो थैंक यू सो मच आप सभी का, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.